हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं CHEMICAL STOCK से रिलेटेड, जो कि यहाँ पर आपके सामने है Fineotex Chemical Ltd. कंपनी तीन सौ बासठ करोड़ बासठ रुपए पे यहाँ पर इसका करंट मार्केट प्राइस है, ठीक है। कंपनी के बारे में जानेंगे कि कंपनी करती क्या है, बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी का चार्ट क्या कह रहा है, कंपनी का यहाँ पर फाइनेंशियल्स किस तरीके से है, कंपनी काम किस तरीके किस सेक्टर्स के लिए करती है, वो सब कुछ एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि I am Smallcap Investor channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल का नोटिफिकेशन ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है और जितना हो सके सीखने की कोशिश करें। सीखेंगे तो पैसा आज नहीं तो कल बनता हुआ जरूर नजर आएगा, ठीक है। और आपको सीखना है तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research fundamental, share क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है, कब लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, ये सारे आंसर्स आपको इसी पर्टिकुलर कोर्स में मिलते हुए नजर आएंगे। जब आपका क्वेरी सॉल्व हो जाएगी तब आपको समझ में आएगा कि हाँ ये चीज़ होती है, ये चीज़ करने से ये फायदा मिलता हुआ नजर आएगा, वो चीज़ आपको समझ में आएगी। तो पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategies in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाएगा। कोर्स कंप्लीट होने के बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है कि सिंपली छः महीने से एक साल जो चीज़ें आपको पढ़ाई जाएगी उस पर आपको प्रैक्टिस करनी है। इसके साथ में साथ में काम भी करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हैं और आपको उसका भी बेनिफिट मिल सकता है। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे फिनोटेक्स। तो वीडियो में बढ़ने से पहले एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, डिस्क्लेमर है कि ये शेयर मेरे पास है, ठीक है ना, हमने ये शेयर बता रखा है तो किस और किसी और हमारे क्लाइंट के पास हो सकता है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। Fineotex Chemical इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे कहने पर या किसी और के कहने पर इस शेयर को बाइंग नहीं करना है, सिंपली वीडियो बनाई जा रही है सिखाने के पर्पज से। यहाँ पर देखिए कंपनी करती क्या, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में ये इनकॉर्पोरेट हुई थी और केमिकल जो केमिकल कंपनी है जो कि इंगेज है किसमें, किस तरीके के बिजनेस में, सब यहाँ पर देखिए auxiliaries and speciality chemicals for textile, construction, water treatment, fertilizer, leather and paint industry. तो यहाँ पर अगर आप देख रहे होगे, ठीक है, आपने अगर रिजल्ट देखे होंगे, इतनी सारी कंपनीज के रिजल्ट आए हैं, लगभग लगभग देखोगे तो तीन चार हज़ार कंपनी के नंबर आ चुके हैं। अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा कि किस सेक्टर में के नंबर अच्छे आ रहे हैं, ठीक है ना, और उसी सेक्टर में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है, उसी सेक्टर के लिए ये कंपनी यहाँ पर प्रोडक्ट बनाती हुई नजर आ रही है, ठीक है। आप जाके देखोगे तो आपको समझ में आएगा, हिंट में आपको यहाँ पर ही सही आपको मिल जाएगा, इन्हीं में से कुछ ना कुछ है जो अच्छी कंपनी कर रही है। तो यहाँ पर आप देखोगे कंपनी ये सारा का सारा काम करती है। इनकी वेबसाइट पर जाओगे तो यहाँ पर प्रोडक्ट लिस्ट मिलेगी, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए फैब्रिक वाइज प्रोडक्ट लिस्ट, यहाँ पर आप देखिए इको पासबुक है ना, ये अलग अलग प्रोडक्ट यहाँ पर देखिए इनका टेक्सटाइल में क्या क्या काम है। इसके अलावा डाइंग प्रोसेसिंग में, प्रिंटिंग में, फिनिशिंग प्रोसेस में, एंजाइम से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। अच्छा खासा बिजनेस मॉडल यहाँ पर नजर आता है। यहाँ पर आप देखिए ये सारे के सारे सेक्टर अच्छे खासे तरीके से चल रहे हैं। फोर प्लस डेकेड्स का यहाँ पर एक्सपीरियंस है, 69 प्लस कंट्रीज में काम कर रही है और फोर्टी फोर हंड्रेड प्लस यहाँ पर स्पेशलिटी केमिकल्स में कंपनी काम करती हुई नजर आती है। तो ओवरऑल आप देखोगे तो ओवरऑल बिजनेस मॉडल अच्छा खासा है और कंपनी का जो यहाँ पर दूसरी कंट्रीज में भी एक्सपोर्ट है वो अच्छा खासा है। बट बिफोर that यहाँ पर आप देखोगे तो मार्केट कैप 4000 करोड़ की है। तो जब 4000 करोड़ की बात करूँ तो स्मॉल कैप है। स्मॉल कैप की बात करूँ तो दो चीज़ याद रखिएगा, I am Smallcap Investor हमारे चैनल का नाम है, ऐसे छोटे शेयर से रिलेटेड बातें करते हैं। दूसरी, जब हम 4000 करोड़ की बात कर रहे हैं तो रिस्क को हमेशा ध्यान में रखना है। जब शेयर भाग रहा होगा तो आपको लगेगा कि शेयर क्या भाग रहा है, ठीक है, बट जब शेयर गिरता भी है ना तो आपको समझ में आएगा कि सौ रुपये वाला स्टॉक पंद्रह रुपये पे आ गया, ठीक है, आपको समझ में आएगा कि चार सौ रुपये वाला स्टॉक दो सौ रुपये पे आ गया। तो इस तरीके से आपके रिटर्न वो ले भी लेता है। सो सही टाइम पे एंट्री, सही टाइम पे एग्जिट वो करना जरूरी है और हम अपने कोर्स में वही चीज़ आपको बताते हुए नजर आते हैं। पी की बात करें थर्टी थ्री का, इंडस्ट्री का पी थर्टी फाइव का है, तो ना तो महंगा है ना ही सस्ता है, ठीक है। R O C R O E की बात करें तो ठीक ठाक नजर आते हैं, थर्टी एट और थर्टी परसेंट के आसपास की है, ठीक है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन की बात करें थर्टी सेवन परसेंट की है। डेट की बात करें डेट फ्री शेयर है। डिविडेंड की बात करें तैंतीस परसेंट का डिविडेंड है, फोर फिफ्टी नाइन का इसने हाई भी लगाया। तो ओवरऑल हम देखें अगर कोई एनालाइज करेगा ना इसके फाइनेंशियल्स कोई बड़ी कंपनी, तो आपको समझ में आएगा वो इन्हीं चीज़ों को देख के यहाँ पर शेयर को पिक कर लेगी, क्योंकि इतने अच्छे इसके फाइनेंशियल्स नजर आते हैं। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम देखें तो देखिए प्रॉज ही प्रॉज है, कॉन्स में तो कुछ भी नहीं है। कॉन्स में बस यही लिख रहा है बुक वैल्यू से यहाँ पर शेयर थोड़ा सा ज़्यादा ट्रेड कर रहा है चालीस से, तो वो तो मोस्टली सारे शेयर ही करते हैं, ठीक है ना। कंपनी को भी तो यहाँ पर अपने आप को एक्सपेंड करना है ना, कंपनी काम कर रही है उसी को तो उसे आ, वो मिलता हुआ नजर आ रहा है कि वो इतने ज़्यादा टाइम्स पे यहाँ पर ट्रेड कर रही है। सेल्स की बात करें तो यहाँ देखिए सेल्स लगातार बढ़ी है और अभी भी देखोगे तो हाईएस्ट एवर सेल्स है 153 करोड़ रुपीस की, जो कि क्वार्टरली ईयरली दोनों बेस पे अच्छी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ देखिए थोड़ा सा खर्चा ज़्यादा हुआ है, जिस वजह से ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्वार्टरली बेस पे थोड़ा कम हुआ है, बट ईयरली बेस पे अच्छा है, मार्जिन अच्छे है, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे कंपनी के बारे में तो आपको पता चलेगा नेट प्रॉफिट अच्छा खासा है और अब कंपनी लगातार अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है। ईपीएस में यहाँ पर ग्रोथ हो रही है, तो कंपनी क्या है अच्छा काम करती हुई नजर आ रही है। और केमिकल सेक्टर काफ़ी टाइम से चला नहीं है, ठीक है ना। जब केमिकल सेक्टर में यहाँ पर वो आएगी ना RALLY, तो याद रखिएगा ऐसे शेयर जो यहाँ पर अच्छे हैं, जिनके फाइनेंशियल्स अच्छे हैं, वो भागते हुए नजर आएंगे। And this is that kind of stock. But still मेरे कहने पर और किसी के कहने पर बाइंग नहीं करना है, पहले बता दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ईयरली परफॉर्मेंस 96 करोड़ से लगभग 569 करोड़ रुपीस का यहाँ पर क्या हो गई है, सेल्स हो गई है। यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का नेट प्रॉफिट 8 करोड़ से एक सौ इक्कीस करोड़। तो ये क्या बता रही है, ये बता रही है कंपनी क्या है, अच्छी कंपनी है। ईयरली रिजर्व्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए रिजर्व सैंतालीस करोड़ से 425 करोड़ की रिजर्व्स है।
बोरिंग की बात करें तो डेट फ्री शेयर है एक तरीके से। यहाँ पर आप देखिए कंपनी के 147 करोड़ रुपए इसका इन्वेस्टमेंट है। कैश की बात करें अच्छा खासा यहाँ पर कंपनी का कैश है, कैश फ्लोज पॉजिटिव नजर आते हैं। यहाँ पर और चीज़ों देखोगे तो यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स अपने शेयर एक परसेंट भी नहीं बेचना चाहते हैं, 65% का शेयर एज इट इज़ रख रखे हैं। एफ आई की बात करें, एफ आई यहाँ पर जो चले गए थे दोबारा यहाँ पर आते हुए नजर आ रहे हैं, हिस्सेदारी बढ़ाई है। डी आई की हिस्सेदारी एज इट इज़ बनी हुई है थ्री परसेंट, और पब्लिक की हिस्सेदारी की बात करें तो ट्वेंटी नाइन परसेंट है, कम हुई है। और यहाँ पर देखिए आशीष कचौलिया सर जो एस इन्वेस्टर है two point eight three percent, Suresh Kumar Agarwal ने वन पॉइंट टू सिक्स परसेंट की यहाँ पर शेयर होल्डिंग लेके रख रखी है। तो ओवरऑल आप देखोगे तो ओवरऑल क्या नजर आता है, ओवरऑल चीज़ें अच्छी खासी यहाँ पर नजर आती है, बाइंग सेलिंग चलती रहती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रमोटर्स ग्रुप ने लास्ट ईयर बाइंग भी करी थी। तो यहाँ पर हम बात करें फिनोटेक्स केमिकल्स की कि कंपनी यहाँ पर क्या कर रही है, तो यहाँ पर इसके चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे। फाइनेंशियल्स आई होप आपको समझ में आ गए हैं। फाइनेंशियल मुझे काफ़ी अच्छे नजर आए, आपको भी नजर आएंगे। स्टैंड अलोन भी देखोगे तो आपको समझ में आएंगे। स्टैंड अलोन भी कंपनी का परफॉर्मेंस क्या गजब का यहाँ पर परफॉर्मेंस यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया है, वो आप यहाँ देख सकते हैं। बल्कि स्टैंड अलोन में तो नेट प्रॉफिट हाईएस्ट एवर पे है, ठीक है, ईपीएस बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, ये सब चीज़ यहाँ पर परफेक्ट है। चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बैंक सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, वीडियोस को जाके देखिए, ठीक है। मेरे कहने पर किसी और के कहने पर लेना नहीं है, इसलिए सीखने के पर्पज से वीडियो है। और basics to advance technical research fundamental course को यहाँ पर कर सकते हैं, सीख सकते हैं, आपको समझ में आएगा क्यों क्या कैसे के जवाब मिलेंगे। तो यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, ये पूरे के पूरे यहाँ पर नंबर है। और बाकी फीस आप कॉन्टेक्ट करिए, उसका भी सॉल्यूशन आपके सामने निकाल दिया जाएगा। एफ सी एल की बात करें तो यहाँ देखिए <clears throat> 2022 ने इसमें जैसे सभी शेयरों ने, सारी केमिकल शेयर ने यहाँ पर हाई बनाया था, उसका गिरावट होती नजर आई। तो मोस्टली शेयर तो केमिकल के आपको यहाँ दिखाई देंगे, ठीक है ना, इस तरीके की यहाँ पर गिरावट है। बट ये शेयर टिका हुआ है और बचा हुआ है। क्यों टिका हुआ है, क्यों बचा हुआ है? जस्ट बिकॉज कंपनी में दम है इसलिए टिका हुआ है, कंपनी में जान है इसलिए बचा हुआ है, ठीक है। अब क्या यहाँ पर नजर आता है, अभी मुझे यहाँ पर अगर मैं प्राइस एक्शन वॉल्यूम एनालिसिस करूँ ना, उसके बेसिस पे क्या होता है वो चीज़ अगर सीखनी है तो ये कोर्स में यहाँ पर बताते हैं हम। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आज के दिन में गिरावट हुई है, ठीक है ना, कल रिजल्ट आया तो उसकी वजह से यहाँ पर थोड़ी बहुत गिरावट थी, बट ये गिरावट हमेशा अपॉर्चुनिटी के, मुझे लगता है अपॉर्चुनिटी है, ठीक है ना। शेयर क्या नीचे आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। 348 के आसपास ये शेयर यहाँ पर फोर थ्री फिफ्टी के आसपास ट्रेड कर सकता है नीचे एक दो दिन के अंदर अंदर, और वो एक अपॉर्चुनिटी रहेगी। और जैसे ये शेयर भागेगा तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डबल बॉटम बन रहा है, डबल बॉटम का जैसे ये ब्रेकआउट होगा, ठीक है, चार सौ बारह मेन मान लीजिए एक ब्रेकआउट दूसरा ब्रेकआउट जैसे ही होगा तो यहाँ पर एक तेजी होगी जो 460 की तरफ इसे ले जाएगी। और 460 के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होगे एक reverse head and shoulder pattern बन रहा है, ये शोल्डर, इसके बाद यहाँ पर देखिए हेड, ठीक है ना, ये शोल्डर बनाने के लिए जा रहा है। और साथ में यहाँ पर आप देखोगे तो ये पूरा का पूरा कंसोलिडेशन एरिया भी है, ठीक है ना। और जैसे ही निकलेगा, बहुत लंबा कंसोलिडेशन लगभग दो साल का हो चुका है, ठीक है, दो साल लगभग होने वाले हैं। तो यहाँ से जैसे ही शेयर निकलेगा तो शेयर छोटे मोटे रिटर्न नहीं देगा, शेयर फिर यहाँ पर बड़े बड़े रिटर्न देगा। यहाँ से भी अगर आप कैलकुलेट करते हो, ठीक है ना, on the reverse head and shoulder pattern के हिसाब से, तो आपको समझ में आएगा कि लगभग लगभग पैंसठ सत्तर परसेंट के आसपास ही यहाँ पर अपसाइड है। बट चीज़ें ऐसे रुकती नहीं है, चीज़ें और अच्छी है। और नेक्स्ट क्वार्टर भी आप देखोगे तो नेक्स्ट क्वार्टर भी मुझे यहाँ पर नजर आता है कि अच्छा खासा कंपनी परफॉर्म करती हुई नजर आएगी। और ये शेयर अब कुछ दिन का ही मेहमान है, निकल सकता है, बट बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। चीज़ों को सीखेंगे तो यहाँ पर सब चीज़ आसान हो जाएगी। सीखने का तरीके आपको वीडियोस साथ में यहाँ पर आ, काम कर सकते हो और यहाँ पर ये कोर्स कर सकते हो, वहाँ पर चीज़ें क्लियर होती हुई नजर आएगी। So thank you so much, God bless.